हेलो बच्चों, I am Pulkesh Kumar, your physics mentor. आज हम Gravitation का पार्ट नंबर 9 और जिसका नाम है केपलर्स लॉ, उसके बारे में चर्चा करते हैं। उम्मीद करते हैं लास्ट लेक्चर आपने बराबर देखे होंगे और काम करना स्टार्ट करें। चलिए शुरू करते हैं। इसको करते हैं नीचे और इसको हम करते हैं साइड में। आ जाओ। पहला पहला लॉ जो है, पहला नियम, फर्स्ट लॉ क्या बोलता है, आ जाइए। All planets are moved in elliptical orbit की बात करेगा। अच्छा, इलेप्टिकल क्या होता है? अगर हमारी थ्योरी में बात की जाए तो उसको बोलते हैं अंडाकार। अंडाकार कैसे, आइए मेरे साथ इलेप्टिकल के बारे में थोड़ा सा जानते हैं, फिर काम करना स्टार्ट करते हैं। पहले लो में कुछ ज़्यादा खास बात नहीं है, पर जो बातें खास हैं वो आपको बता देते हैं। Semi minor axis, semi major axis, आइए मेरे साथ। इसको बोलते हैं सेमी मेजर एक्सिस और ये होगा सेमी माइनर एक्सिस। चर्चाओं को बराबर रखेंगे, काम तभी बनना स्टार्ट होगा। टोटल लेंथ होती है टू ए, मतलब यहाँ की वैल्यू हो जाएगी ए और यहाँ भी क्या हो जाएगी ए। कलर को थोड़ा सा बदलते हैं ताकि काम बनना स्टार्ट हो। टोटल कितनी है, टू बी की बात करेगा तो ये बी और बी की बात करना प्रारंभ कर देगा। सुनिए जी, क्या होता है इलेप्टिकल के अंदर दो फोकस होते हैं, एक ये रहा और एक ये रहा, ठीक है। एक फोकस पे मान लीजिए सन पड़ा है, इस तरह बनाओ सन, तो इसको क्या बोलेंगे, सन, सूरज, ठीक है। इसके अराउंड प्लेनेट क्या करते हैं, मूव करते हैं। अब देखिए जी, दो कंडीशन पूछना चाहूंगा आपसे। जब प्लेनेट मूव कर रहा है, जब यहां पर पहुंचा, इसको मैं थोड़ा सा अलग बनाता हूं ताकि दिखना प्रारंभ रहे। ये यहां पर पहुंचा प्लेनेट तो सन के बहुत पास में है और सबसे दूर कहां होगा, यहां पर होगा, हाँ या ना। इस पॉइंट को या इस जगह को हम बोलते हैं पेरीहिलियन, पेरीजी भी बोल देते हैं। इसको बोलते हैं एफिलियन। सन के जो पास में है पेरीहिलियन, सन से जो दूर है एफिलियन। इस पे न्यूमेरिकल आया हुआ है आपके पेपर के अंदर, ध्यान रखिएगा जी। चल ठीक बात है। उसके बाद चर्चा का विषय क्या रहता है कि सन इसके पास की जब बात करता है, इसकी स्पीड जो होती है वो ज़्यादा होती है, दूर जब होगा उसकी स्पीड क्या होगी, स्लो होगी। वापस बोल रहा हूं, जब नज़दीक होगा तब बहुत तेज भागेगा और जब दूर होगा तब इसकी स्पीड क्या होगी, स्लो होगी। उस चर्चा को अभी रोक दीजिएगी। अगर मैं बोलूं कि यहां से लेकर यहां तक का डिस्टेंस ए ई है और यहां भी सेम रहेगा ए ई, अगर आप इसको आर वन बोल रहे हो और इसको are to बोलना चाह रहे हो, तो आर वन और are to का वैल्यू क्या आएगा, आर वन बराबर में आएगा ए वन माइनस ई, क्योंकि पूरा ए है, इतना निकल जाएगा तो क्या आएगा वन माइनस ई, और are to बोलोगे तो क्या आएगा ए वन प्लस ई की बात करना प्रारंभ करेगा। यहाँ तक आपको समझ आना चाहिए और आसान चीज़ है। पहले लॉ में सिर्फ इतनी सी बात बोली थी कि all planets move elliptical orbit around the sun की बात करना स्टार्ट करता है। ये चर्चा आपको पूरी बता दी। ई जो होता है वो होता है इसेंट्रिसिटी, इसेंट्रिसिटी, कहानी खत्म, खेल खत्म, ठीक है। मतलब ये हमारा जो मूव है वो कितना इलेप्टिकल है उसको बताता है। जीरो से वन के बीच में इसकी वैल्यू होती है जी। समझ मानते हो, मानना पड़ेगा। लॉ ऑफ ऑर्बिट्स की बात करेंगे पहला, इसको प्रूव भी करेंगे, उसके लिए इंतजार कीजिए। पर each planet revolves around the sun in elliptical orbit with the sun situated at one of two foci. मतलब यहां की बात भी कर सकता है, यहां की बात भी कर सकता है। चर्चा को मानते हो। इस पॉइंट को हम क्या बोलेंगे, पेरिहेलियन, इसको बोलेंगे एफिलियन, ठीक है। ए और पी लिखा हुआ है, चर्चाओं को समझ जाना। Semi major axis, semi minor axis, ये प्लेनेट कोई मूव कर रहा है, हाँ या ना, सही बात है। पहला क्या है, इलेप्टिकल ऑर्बिट। आइए जी डेरिवेशन की बात करना स्टार्ट करते हैं, इधर ही कर दूंगा मैं। बोला है proof of Kepler's first law of planetary motion की बात करना स्टार्ट करते हैं। डायग्राम इसको, इसको यूज करते हैं। सुनिए जी, ये आपका सन है जी, ठीक है। इस सन से प्लेनेट कोई बात करना स्टार्ट करा, प्लेनेट मूव करना स्टार्ट करता है, तो इसको क्या करेगा, लगने वाला एक फोर्स लगेगा। हमने बोला जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो क्या है, एफ, इसको खींच रहा है, प्लेनेट खींच रहा है, तभी तो अंदर उसको बाहर नहीं जाने दे रहा। अच्छा, ये ऐसे मूव करना चाह रहा है, हाँ या ना, बिल्कुल तरीके से। आर क्या आएगा, इस तरह आएगा, जिसको हमने ये डायरेक्शन बताई है, ठीक है। तो फोर्स क्या होगा, एफ बराबर में जी एम सन का, प्लेनेट का, upon R cube into R, और बार क्या आएगा, माइनस की बात करना स्टार्ट करेगा। क्यों करेगा, एफ और R they are opposite to in direction, मतलब एफ और आर की डायरेक्शन क्या है, अलग अलग है, हाँ या ना, सही बात। अगर मैं बोलूं इफ, ये लिख देता हूं एफ एंड इफ का है लिख रहे हो फिर, F and R are in opposite direction, समझ आ गई बात, चर्चा को बराबर रखते हो, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। अच्छा, अगर मैं बात करूं मूव कर रहा है तो लगने वाला रोटेशन में क्या रहेंगे, टॉर्क की बात करेंगे, तो टॉर्क इक्वल्स टू क्या आएगा, आर क्रॉस एफ। एफ की वैल्यू पुट करते हैं, ये आएगा R cross G M S M P upon में आर क्यूब इंटू आर।
आर लिखो उसको, आर मत लिखो। अच्छा, वेक्टर की अगर बात करना स्टार्ट करें तो R vector cross R vector क्या होता है, जीरो की बात करेगा। तो टॉर्क मतलब क्या आ गया, जीरो, मतलब कांस्टेंट की बात करेगा, हाँ या ना, सही बात है। अरे बेटा काहे दिक्कत कर रहा है, एफ और आर क्या है, दोनों डायरेक्शन ऑपोजिट है, तो हमने बोला कि माइनस लगा दो, काम खत्म करो। पर मैंने बोला कि रोटेशन करना स्टार्ट कर रहा है तो हम क्या बोलेंगे, टॉर्क की बात करना स्टार्ट करेंगे, R cross F vector form में चेक करेंगे, आर इंटू वेक्टर फॉर्म में ही तो लिखा है, वेक्टर फॉर्म में लिखा है तभी तो आर क्रॉस आर किया हमने, क्या है, जीरो आया इन वेक्टर फॉर्म। लिखूं क्या साइड में, अरे हाँ, वैसे प्रूफ की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए आपको, चलो फिर भी बता दिया। थ्योरी पढ़ते हैं, काम बनना स्टार्ट होगा। बोला है the planetary motion takes place under the action of gravitational force exert by the sun. ये बात बता दी आपको, सन लगने वाला ग्रेविटेशन फोर्स की बात कर रहा है। Where M S mass of the sun, force radial and central, negative sign indicate F and R opposite in the direction. ये सभी में रहेगा, इसी में नहीं, अगले जब पढ़ेंगे उसमें भी बात कर सकते हैं, ऐसी करें सक, करेंगे। The torque exert on the planet P about sun क्या आएगा, आर क्रॉस एफ किया तो आर क्रॉस आर की जो बात करेंगे वो क्या करता है, वेक्टर फॉर्म में जीरो करता है। तो हमने क्या बोला, टॉर्क जो है हमारा क्या है, कांस्टेंट है, जिसको हमने D L upon D T से भी शो किया हुआ है। इसको यहाँ लिखो, सही है। अरे बेटा एल एंगुलर मोमेंटम की बात करता है, एम वी आर की बात करता है, एक ही बात है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। एट the end आपका D L upon D T भी जीरो आ गया और टॉर्क भी क्या आ गया, जीरो आ गया। क्या बोला है, rate of change of angular momentum की तो बात करेगा, कहाँ दिक्कत कर रहा, सही है। तो आपको ध्यान रखना है, फर्स्ट लॉ से ही पता लग गया एंगुलर मोमेंटम हमारा क्या है, कांस्टेंट है। क्या है, कांस्टेंट है। चर्चा बराबर है, आ जाइए मेरे साथ, एल बराबर में कांस्टेंट। लॉ ऑफ एरियाज, आ जाओ, इसको छोटा नहीं, छोटा नहीं, बड़ा इस साइड कर दो। सेकेंड लॉ क्या है, लॉ ऑफ एरियाज। सुनना जी, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत जानदार है। बोला क्या था, बोला ये था, मान लो थ्योरी तो दो लाइनों की है पर काम बड़ा तरी-, तरीके का है। मान लो ये सन है, इस फोकस पे सन पड़ा है, वो बोल रहा है कि एक प्लेनेट मूव करना स्टार्ट करता है यहां से यहां तक, मान लो पी पे था और पी डैश पे पहुंच गया, फिर यहां से यहां तक की बात करते हैं, पी था पी डैश पे पहुंच गया। वो बोल रहा है इक्वल टाइम की बात करोगे तो equal intervals of areas cover करेगा, इक्वल इंटरवल्स ऑफ एरिया। कहने का मतलब क्या है, अगर टाइम की वैल्यू बराबर है तो एरियाज दोनों के क्या होंगे, बराबर होंगे। सुनिए जी, मतलब यहां से लेकर, अरे यार ये वाला एरिया, अरे यार कलर तो बदलो यार, और ये वाला एरिया दोनों क्या रहेंगे, बराबर रहेंगे। अब चर्चा का विषय क्या आता है जो पुराना बताया था मैंने, क्या बोला था कि सन के अगर जैसे ही प्लेनेट पास आएगा उसकी स्पीड क्या हो जाएगी, बढ़नी स्टार्ट हो जाएगी, और दूर जाएगा तो कम हो जाएगी। अगर मान लो ये प्लेनेट जो है, ये वाला प्लेनेट यहां पर है, मान लो दूर है, ठीक है, इसकी वेलोसिटी कितनी है, we one है, और यहां पर क्या है, we to है। वेलोसिटीज बराबर नहीं होंगी, इक्वल टाइम पे एरियाज की बात कर रहा है, टाइम बराबर होना चाहिए। मतलब मान लो डेल्टा टी टाइम की बात कर रहे हो और यहां पर इसने एरिया ए वन कवर किया और यहां पर कितना किया, ए टू किया, तो वो बराबर है, इक्वल टाइम की बात करेंगे। अगर मैं बोलूं कि आप ये बात बोलना चाह रहे हो तो आप ये बोल सकते हो कि we one बराबर में we to है, नहीं, कतई भी नहीं। पर आप ये बात जरूर बोल सकते हो V two is greater than V one, हाँ करेक्ट है, क्योंकि हमने साफ साफ बोला है कि सन के पास में प्लेनेट की स्पीड अप हो जाती है, मतलब ज़्यादा होती है, और दूर क्या होती है, कम होती है। तो we to था, सन के पास था, उस टाइम स्पीड क्या आई, ज़्यादा हुई। अब टेक्निकली सोचो कि अगर मैं यहाँ पर स्पीड ज़्यादा कर दूंगा तो हम बोलेंगे इस, इसका एरिया इसके बराबर हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे आराम से कवर किया है और यहाँ पर जल्दी कवर किया है, टाइम हमने कम लगाया है। पर टाइम हमने क्या बोला था, बराबर यूज करना है, तभी तो एरियाज को कवर कर पाओगे, हाँ या ना, सही बात। ये था आपका सेकेंड लॉ, जिसको हमने बोला लॉ ऑफ एरियाज की बात करते हैं। बस इस चर्चा में एक चर्चा बहुत इंपॉर्टेंट है, उसने बोला कि द एरियल वेलोसिटी, अब एरियल वेलोसिटी क्या थी, area upon time period, area upon second वाले का टाइम पीरियड, आर क्या है, कॉन्स्टेंट्स हैं। अरे यार यही तो मेन मुद्दे की बात है। मतलब ये बोल रहा है first time of aerial velocity बोलते हैं इसको, A one upon T one बराबर में A two upon T two. First time के लिए जो एरिया कवर किया है और सेकंड टाइम के लिए एरिया कवर किया, दोनों की वैल्यू क्या है, कांस्टेंट है। बराबर के लिए बोल रहा हूं, आप वेलोसिटीज बराबर नहीं बोलोगे, आप एरियल वेलोसिटीज बराबर बोलोगे, हाँ या ना, सही बात। तो आपको तीन चार जो चीजें मेन मुद्दे वाली चीजें हैं वो बहुत काम की होनी चाहिए। फर्स्ट लॉ बहुत ही सिंपल था, इलिप्टिकल ऑर्बिट की बात करना स्टार्ट करता है।
और सेकंड वाले में हमने देखा लॉ ऑफ एरियाज में इक्वल टाइम की बात करेंगे तो इक्वल एरियाज को कवर करेगा, हाँ या ना। सेकंड बात कर रही है aerial velocity, not velocity, aerial velocity बराबर है या कांस्टेंट की बात करना स्टार्ट करते हैं। हमने अगर आप तीसरा एरिया और बनाते हो तो A one A three upon T three लिख दो, काम खत-, खत्म कर दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। V one equals to V two नहीं हो सकता, V two is greater than to V one, आप इसको वी वन लेते हो तो V one is greater than to V two कर सकते हो, कोई फर्क वाली बात नहीं है। पर आप ये नहीं बोलोगे दोनों की वेलोसिटीज क्या है, बराबर है। समझ आ गई, चर्चा बराबर है। अब काम कुछ रहा ही नहीं, अब सिर्फ बातें देखो और काम करना स्टार्ट करो। आ जाओ, बोला है the radius vector drawn from the sun to a planet sweeps about equal areas in equal intervals of time. इस चीज को इसलिए हरा करवाते हैं ताकि बहुत इंपॉर्टेंट होती है। द एरियल वेलोसिटी, देखो ये आ गया, इसको भी हरा कर दिया। Area covered per unit time of planet around the sun is constant, जो हमने A one upon T one किया था वो ही था एरियल वेलोसिटी, सही है। आजा इसके देख, ये डीसी जो है बीए के बराबर है, किसके, एरियाज की बात कर रहा हूं। अरे यार क्यों कर रहा हूं, एरियाज, ठीक है, क्यों कर रहा हूं, इक्वल टाइम की बात की है, इक्वल टाइम की बात की है। चर्चा मानता है, माननी पड़ेगी। बोला है hence the linear velocity of planet is more when it closer to the sun, जब पास में है तब ज्यादा और जब अवे है तब क्या है, कम की बात करेगा, ठीक है, ठीक है, समझ रहे हो। मोर और closer to the sun then its linear velocity when away to the sun, ठीक है, अवे पे जाएगा तो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, दुविधा नहीं होनी चाहिए। Proof of Kepler second law, आ जाओ मेरे साथ, थोड़ा छोटा किया है डायग्राम, यही यूज करेंगे। अब देख अभी क्या पढ़ के आए हैं, टॉर्क की वैल्यू, मतलब यहां पर रखा हूं टॉर्क आर क्रॉस एफ बराबर जीरो या D L upon D T बराबर में कांस्टेंट। अब इससे हम क्या करेंगे, इससे हम क्या करेंगे, हम करेंगे delta A upon delta T prove करेंगे कांस्टेंट। कैसे, आजा, ये सन था, प्लेनेट पी और पी डैश, इसके लिए मैंने बोला डेल्टा टी टाइम में प्लेनेट पी से पी डैश से पहुंच जाता है, पी से पी डैश तक पहुंचता है, सही है। अच्छा अब मैंने बोला इसका एरिया चाहते हो, हाँ आ जाओ, तो मैंने बोला डेल्टा ई किसका, एस पी पी डैश की बात करो, क्या लिखोगे, एक बटा दो बेस आर हाइट, हाइट अगर मैं बोलूं पी पी डैश तो चलेगा, पर इसका एक तरीका और है वो बता देते हैं। इसको बाहर निकाल रहा हूं एक बार, ये आर है, ये पी पी जो डैश है, डेल्टा टी बहुत स्मॉल टाइम है, अगर इस टाइम को हमने बहुत छोटा मान लिया तो इसका हाइट का वैल्यू कवर कर सकता है। एक तरीका और है थीटा काट के, पर वो कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, वो आपके मायने भी नहीं रखता। तो हमने बोला अगर पी पी डैश को लिखना चाह रहे हो इस तरीके से, क्या लिखोगे? अगर मैं लिखूं delta R upon delta T बराबर में वेलोसिटी, कैसे लगेगा? क्या डेल्टा आर बराबर में वी डेल्टा टी लिख सकते हैं? कैसे? वेलोसिटी इक्वल्स टू क्या होता है? Displacement upon time, displacement delta R time delta T, सही बात है। अच्छा, about linear momentum delta R बराबर में पी इक्वल्स टू क्या होता है? एम वी, वी क्या आएगा? पी अपॉन एम, यहाँ वैल्यू पुट कर सकते हैं P upon M delta T. ये किसकी वैल्यू आई? डेल्टा आर की वैल्यू आई। पर हमें चाहिए वैल्यू किसकी? पी पी डैश की वैल्यू चाहिए। आ जाओ आ जाओ, तो क्या आएगा? एक बटा दो R P upon M delta T. अरे डेल्टा आर ही तो पी पी डैश है, तभी तो बोला है मैंने। अरे यार कैसी बात करते हो। तो delta A upon delta T, T को पलटी मार के इधर भेज दिया, एक बटा दो आर इंटू पी एम। अच्छा एक बात बताओ, आर क्रॉस पी क्या था? आर क्रॉस पी क्या था? क्या था? एल था। अरे बेटा एल बराबर में क्या था? एम वी आर, हाँ या ना? करेक्ट है। तो पी इक्वल्स टू क्या था? एम वी, तो एम वी आर क्या हो जाएगा? अरे ये तो जीरो कर दिया था, तो delta A upon delta T क्या आ जाएगा? कांस्टेंट। गजब बात कर रहे हो, अरे सही बात कर रहे हैं, गजब काहे कर रहे हैं? मानते हो? अरे नहीं मानते, आ जाओ वापिस। मैंने क्या बोला, नीचे कर रहा हूं, मैंने क्या बोला, तो आर क्रॉस एफ जीरो हो गया, करेक्ट है। ये जो पार्ट है आपको ये समझ आना बहुत जरूरी है। मैंने बोला डेल्टा टी टाइम में पी से पी डैश पे पहुंच गए, क्लियर। अच्छा अब आपको चर्चाओं में दिक्कत कहां से आएगी? एक बटा दो हाफ बेस, बेस क्या है आर, हाइट क्या है पी पी डैश है, इसमें चर्चा आ सकती है दिक्कत आपको। मैंने क्या किया, डिस्टेंस मान लिया, डिस्प्लेसमेंट जो मान लिया मैंने डेल्टा आर है, टाइम मैंने बोल दिया आपको डेल्टा टी है, वेलोसिटी क्या होगी, यही तो होगी बेटा, काहे दिक्कत कर रहा है, सही बात है। तो मैंने डेल्टा आर की जगह ये वैल्यू पुट कर दी P upon M delta T, P equals to M V होता है ना। अच्छा आर क्रॉस पी एल होता है, एल को हमने क्या किया, जीरो किया हुआ है, तो ये क्या होगा, पूरी टर्म क्या होगी जीरो, जिसको मैंने क्या बोला कांस्टेंट, और क्या हुआ delta A upon delta T क्या आ गया कांस्टेंट। इसी को हमने क्या बोला था एरियल वेलोसिटी। बोला क्या है, आ जाओ, बोला है suppose the planet moves from position P to P dash, यहां से यहां तक की बात कर रहा है, in time delta T, the area swept by the radius R is delta A बराबर area of region S P P dash, इसकी बात कर रहा है, एस पी पी डैश की बात कर रहा है। हाफ बेस इनटू हाइट जो मैंने आपको बताई है पीछे, पीपी डैश को क्या लिखा, delta R V delta T, same बात कर रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। P upon M linear velocity से डेल्टा टी, वही बात है, सेम बात करेगा बेटा। तो डेल्टा आर डेल्टा टी यहाँ इसको पलटी मार के यहाँ ले आया, तो बोला एक बटा दो, और आर क्रॉस पी को हमने क्या लिखा, एल लिखा, हाँ या ना, हाँ या ना, हमने हमारा एम यहाँ था, कोई दिक्कत नहीं है उससे। और जो क्या है कांस्टेंट है, तो हमने क्या बोला, delta A upon delta T क्या है, कांस्टेंट टर्म्स है, L and M are constant, ये तो पता ही था। चल ठीक बात है, मानते हो मानते हो, आसान चीज़ है, मुश्किल नहीं है। Thus the aerial velocity of the planet remain constant, the radius vector joining planet of the sun sweeps out the equal areas in equal intervals of time. जो पहली लाइन थी उसी लाइन को घुमा के लिखा है, बस बशर्ते आपको पता होना चाहिए क्या delta A upon delta T क्या आएगा, कांस्टेंट आएगा। ध्यान रखना जी, वेलोसिटी को नहीं बोल रहे हम, एरियल वेलोसिटी को बोल रहे हैं। इस चर्चा को ग्रैब कर लेना तभी काम बनेगा, नहीं तो कहानी गोल हो जाएगी। थर्ड लॉ तो बहुत ही सिंपल सा लॉ था, बता देते हैं फिर भी। इसने बोला था टी स्क्वायर प्रोपोर्शनल क्या है, आर क्यूब के है। आर क्या है, सेमी मेजर एक्सिस की बात करना स्टार्ट करता है। आपको टी स्क्वायर बराबर में, अ, प्रोपोर्शनल में ए क्यूब दिया हो तो ज़्यादा सही है जी, पर हमने आर इसलिए लिया और इसका नाम क्या रख दिया, सेमी मेजर एक्सिस की बात करते हैं। आर अगर रेडियस की बात करोगे तो इलेप्टिकल में हर पॉइंट पे रेडियस की वैल्यू चेंज होती है, पर सर्किल की बात करोगे वहां रेडियस की वैल्यू चेंज नहीं होती। तो मैंने इसको क्या बोला, सेमी मेजर एक्सिस। कहानी में ट्विस्ट आ सकता है, वापस बोल रहा हूं, मैंने एलिप्टिकल में इसको क्या बोला है, सेमी मेजर एक्सिस की बात की है, बट अगर आप सर-, सर्किल में आ गए तो यहाँ पर रेडियस की वैल्यू कहीं भी चेंज नहीं होती, इलिप्टिकल में चेंज होती है। याद आ गई समझ? इसलिए ध्यान रखना, this is R semi major axis. इतना सा ही लो है और कुछ भी लो नहीं है। आ जाइए मेरे साथ, अरे आसान चीज है। बोला है square of the period revolution of planet around the sun is proportional to cube of the semi major axis of electrical orbit की बात कर रहा है। टी स्क्वायर बराबर में प्रोपोर्शनल में आर क्यूब और बराबर में लिखोगे तो के आर क्यूब की बात करना स्टार्ट करोगे, प्रारंभ कर सकते हो। आसान चीज़ है, इसको तो प्रूफ दो मिनट में करवा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। टी क्या है, टाइम पीरियड है, R is the length of semi major axis की बात करना स्टार्ट कर रहा हूं मैं, R length of semi major axis की बात करना स्टार्ट कर रहा हूं। K is the proportionally constant की बात करेंगे। आ जाओ प्रूव करते हैं इसको।
हटा दूं इसको, ये तो बता देते हैं अभी। मान लो ये इलेप्टिकल ऑर्बिट की बात कर रहा है, ये सन की बात कर रहा है, मान लो कोई प्लेनेट इस तरह से मूव कर रहा है, लीजिए एक प्लेनेट क्या है P1 की बात कर रहा है जिसके R1 की बात करोगे, एक प्लेनेट कितना है P2 की बात करोगे जो R2 की बात करना चाह रहा है, ये P2 है और ये P1 है, सही चर्चा है। तो हम बोलेंगे T1 square बराबर में क्या आएगा, बराबर या प्रोपोर्शनल की बात करेंगे तो क्या आएगा R1 का क्यूब, और T2 का स्क्वायर जो करेंगे प्रोपोर्शनल क्या आएगा R2 का क्यूब। और अगर आप इस दोनों की फॉर्म को बराबर लिखना चाह रहे हो इस तरह से, तो ये क्या आ जाएगा R1 upon R2 का क्यूब के बारे में चर्चा करेगा। सही बात है, सही बात है, चर्चा को मानते हो। एक चीज़ और है, आप किसी भी प्लेनेट को घुमा रहे हो उस पर लगने वाला सेंट्रीपिटल फोर्स की भी बात करना स्टार्ट करेंगे M V square upon R के अकॉर्डिंग। चर्चा को मानते हो, आसान चीज़ है। फिर प्रूव करवाते हैं, पहले इसका इतना पढ़वा के काम खत्म करते हैं। बोल रहा है डिफरेंट प्लैनेट्स के लिए T one square upon T two square, R one cube upon R two cube की बात करना स्टार्ट कर रहा है। Thus larger the distance of planet from the sun, the larger will its period of revolution around the sun की बात करना स्टार्ट करता है। जितना लार्जर की बात करेगा क्या सन के साथ, उतना भी लार्जर की क्या बात करेगा, डिस्टेंस की बात करना स्टार्ट करेगा। आसान चीज है, इसको करते हैं खत्म। आ जाओ, थोड़ा छोटा करूं। हम्म, एक सन के अराउंड कोई इलेप्टिकल पाथ बनाना था, चलो माफ कीजिएगा, एक इलेप्टिकल पाथ में कोई चक्कर लगा रहा है प्लैनेट इस तरह से सन के अराउंड इस तरह से, तो मैंने बोला लगने वाला centripetal force M V square upon R बराबर में जी एम एम अपॉन में आर स्क्वायर के बराबर है, Gravitation फोर्स के बराबर है। आर से आर मार सकते हैं, तो मैंने बोला एम वी स्क्वायर, एम से एम मार दो, एम काहे लिख रहे हो, अच्छा सही है, जी एम अपॉन में आर, सही है, चर्चा को मानते हो, चल ठीक बात है। अच्छा मैं बोलूं v बराबर में अगर बोलूं एक चक्कर लगाने में समय लगा टू पाई आर अपॉन में टी, इस चर्चा से समझिए जी, two pi R upon T, तो क्या बोलोगे, वैल्यू पुट करते हैं तो क्या आएगा, अरे यार स्क्वायर में है वो, four pi square R square upon में टी स्क्वायर बराबर में जी एम अपॉन में आर, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, R cube four pi square बराबर में जी एम टी स्क्वायर। अब मेरी बात सुनो जी, पहले इस चीज़ को वापस दोहरान करवाता हूँ एक बार। सेंट्रीपिटल फोर्स ग्रेविटेशनल फोर्स बराबर है, वी स्क्वायर बराबर G M upon R square. ये, ये मानते हो क्या? इसको दिक्कत थोड़ी कर रहे हो। ये क्या है? वेलोसिटी। ये कितनी है? डिस्टेंस है। और ये क्या है? टाइम पीरियड है। अरे यार गजब बात कर रहे हो, चक्कर लगाओगे तो कितना कवर करोगे? टू पाई आर ही तो कवर करोगे, हाँ या ना? चल ठीक बात है। तो हमने क्या बोला, वी की स्क्वायर थी, यहाँ वैल्यूज पुट करी, जी एम अपॉन। अब मेरे को बताओ फोर क्या है? कांस्टेंट। पाई क्या है? कांस्टेंट। जी क्या है? कांस्टेंट। एम क्या है? कांस्टेंट। तो हमने क्या बोला, टी स्क्वायर जो है वो प्रोपोर्शनल किसके हो गया? आर क्यूब के। यही प्रूव नहीं किया था क्या हमने ऊपर? आपको सिर्फ टी स्क्वायर बराबर में आर क्यूब ही याद रखना है, इसके अलावा कुछ भी याद नहीं रखना जी। चलिए सही बात है। बोला है एक सपोज करो एक मास एम रिवॉल्व मूव्स कर रहा है around the sun in a circular orbit, R orbital speed V है, एम क्या है? Mass of the sun, force of gravitation between sun and the planet provide the necessary centripetal force, M V square upon R की बात कर रहा है। G M upon R square, उसके बाद कुछ भी नहीं किया, जो हमने फॉर्म बताई है उसी फॉर्म को दोहरान किया है। वी की वैल्यू रखी है, two pi R upon T की बात करना स्टार्ट कर रहा है, four pi square R square T square G M upon R, कहानी खत्म, खेल खत्म। हमने सेम वैल्यू की बात की है, ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, तो टी स्क्वायर बराबर में प्रोपोर्शनल क्या आ जाएगा? आर क्यूब। कहानी खत्म, खेल खत्म, मुश्किल थोड़ी है। ये थे आपके तीन लो, तीनों लो का दोहरान कर देते हैं, फिर काम करना स्टार्ट करते हैं। पहला फर्स्ट लो की बात करेंगे, क्या बोला था? इलेप्टिकल पाथ की बात करेगा। अरे यार, दूसरा जो लो था उसमें हमने क्या बोला था? Aerial velocity constant. Third जो हमने बोला था, क्या बोला था? टी स्क्वायर प्रोपोर्शनल क्या है? आर क्यूब की बात करना स्टार्ट करेगा। यही आपके तीन नियम हैं और यही आपको बताया है। उम्मीद करते हैं यहाँ तक किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आई होगी। अब हमारा जो पार्ट है, ज़्यादा न्यूमेरिकल नहीं आते, थ्योरी के न्यूमेरिकल ज़्यादा बनते हैं और वह बहुत ही कम बनते हैं, पर हमने जो लिए हैं वो करने ज़रूरी हैं। ध्यान रखना जी, आपका जो न्यूमेरिकल का पोर्शन आएगा वो T one upon T two का इसका स्क्वायर बराबर में R one upon R two का क्यूब, इसी के बनते हैं और किसी के ज़्यादा नहीं बनते जी। स्टार मार्क कर लो इसको, इसी के ज़्यादा बनते हैं। चलिए एग्जाम्पल पहला क्या बोल रहा है, सबसे पहले हम बोलेंगे इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं थर्ड लो पे, बाकी फर्स्ट और सेकंड लो पे थ्योरेटिकल बेस क्वेश्चन आते हैं और बहुत ही लल्लू से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। इस पे इसी टाइप में बनेंगे, आपको बताते हैं जी। कैलकुलेट करना है period of revolution of Neptune Around the sun, diameter given है तीस टाइम्स किससे, अर्थ की ऑर्बिट से, समझ रहे हो। मतलब हम बोल सकते हैं R N upon R E की जो वैल्यू है वो गिवन है हमें तीस। अच्छा फार्मूला क्या रहता है, थोड़ा छोटा करना चाहेंगे हम इसको, हाँ छोटा कर दें, क्या दिक्कत है। फार्मूला रहता है T square proportional R cube, proportional हटेगा तो के आएगा, तो के तो कट ही जाएगा, उससे कोई फर्क थोड़ी पड़ेगा। अच्छा T N upon T E का स्क्वायर बराबर में R N upon R E का ई क्यूब। हम्म, चर्चा से वाकिफ है। अच्छा अगर मैं बोलूं टी एन का स्क्वायर बराबर में टी ई का स्क्वायर और इसका कितना, तीस का क्यूब, सत्ताईस हजार। अच्छा टी अर्थ के लिए कितना आएगा बेटा, ये पूछने की बात थोड़ी है, एक साल की बात करेगा घूमने के लिए। अच्छा टी एन की बात करेगा तो आएगा सत्ताईस हजार का रूट। अरे बेटा इसका तो एक का स्क्वायर आएगा तो एक ही आ जाएगा ना, तो ये आएगा टी एन की वैल्यू जो आएगी वो आएगी एक सौ चौंसठ पॉइंट तीन ईयर्स। ठीक है, तो टाइम पीरियड ऑफ नेपट्यून कितना आ जाएगा, एक सौ चौंसठ पॉइंट तीन ईयर। समझते हैं, समझते हैं, समझना पड़ेगा, आसान चीज़ है, मुश्किल नहीं है, कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना। इसी टाइप के आते हैं। एग्जाम्पल दो, क्या बोल रहा है, डिस्टेंस करो दो प्लेनेट की फ्रॉम द सन, दस की पावर तेरह और बारह मीटर गिवन है। फाइंड करो ratio of time period and speeds, T one upon T two और speeds V one upon V two. अच्छा एक बात बताओ, स्पीड्स की बात कर रहे हैं, डिस्टेंस कितनी कवर करेगा, two pi R upon time period T. अब वन टू लिखा है तो लिख लेंगे, वो तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सही चर्चा, ऐसे ही क्वेश्चन बनेंगे। दो टाइप बता दें, दोनों टाइप से क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, गारंटी है। चलिए आ जाइए मेरे साथ। T one upon T two का square R one upon R two का क्यूब। अरे कैसी बात कर रहे हो, अरे सही बात कर रहे हैं। इसकी वैल्यू कितनी है, तेरह और बारह की पावर तीन T one upon T two का स्क्वायर। ये बेटा जी आपके पास आएगा T one upon T two, दो इधर पलटी मार जाएगा तो कितना हो जाएगा तीन बटा दो, ये कटा तो आएगा दस की पावर तीन बटा दो या दस रूट दस। आपके पास रेशियो आ चुका है T one upon T two का दस रूट दस। मतलब हमारे पास क्या आ गया हमारा टाइम पीरियड। वाकिफ है, आजा फिर आगे। अच्छा पहले की बात करें, वी वन बराबर में क्या आएगा टू पाई आर वन छोटा लिया है अपॉन में क्या आएगा टी वन, वी टू जो आएगा वो आएगा two pi R two upon T two. वाकिफ है, अरे होना पड़ेगा रे यार, क्या दिक्कत कर रहा है। चल आजा, V one upon V two पूछा है तो क्या आएगा R one upon R two और क्या आएगा T two upon T one, क्योंकि, क्योंकि ये अपॉन ये जाएगा तो ये इसके पलटी मार के कहाँ जाएगा, ऊपर चला जाएगा। अभी खोल के थोड़ी बताएंगे, इतनी बार तो कर चुके हैं। अरे चल आ जाओ बता देते हैं, तुम ऐसे नाराज हो जाओगे, बोलोगे सर कहाँ जाना है आपको। Two pi R one upon T one, two pi R two upon T two, ये दो कटेगा, R one upon R two, T two upon T one, सही है। अच्छा एक बात बताओ, T two upon T one की अगर मैं वैल्यू यहाँ से देखूंगा इस फॉर्म से, इधर T one upon T two क्या आ रहा है, R one upon R two का तीन बटा दो, हाँ या ना। तो T two upon T one क्या आएगा, R two upon R one का तीन बटा दो। ओ हो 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 क्या बोल दिया, V one upon V two, R one upon R two, और ये आएगा R two upon R one का तीन बटा दो। एक और आधा लिख सकते हैं, एक और आधा लिख सकते हैं, पूरा खोल के बता देते हैं ताकि परेशानी ना हो। परेशानी का मतलब परेशानी ही होता है। और ये वाला सही है, ये एक और आधा कटा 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 कटा। अच्छा R one upon R two की वैल्यू क्या आई है ये बता। आर वन अपॉन देख T one upon T two की वैल्यू आई है दस रूट दस, ठीक है। और ऐसा नहीं करना चाह रहे तो R two upon R one की वैल्यू पुट कर दो। इसकी कितनी है, are to की दस, दस की पावर बारह और दस की पावर तेरह, लो ऐसे कर लो, ऐसा सही रहेगा, तुम दिक्कत भी नहीं करोगे। दस की पावर बारह और दस की पावर तेरह, लो ऐसे कर लो, कटा तो ये आएगा एक रूट दस। ये हमारे पास क्या आ जाएगा, V one upon V two आ जाएगा। लीजिए जी आपके सामने स्पीड्स का रेशो आया वन रेशो टू टेन, सही चर्चा है, मानता है। एक बार बताएं क्या वापस, अरे बताएंगे क्यों नहीं यार, लड्डू बड्डू हो तुम हमारे। आ जाओ, डिस्टेंस कितनी है टू प्लेनेट की, सन की दस की पावर तेरह और दस की पावर बारह, रेशियो सेम रहेगा, T square proportional R cube की बात करेगा। पहला जो आपका आंसर आ रहा है दस रूट दस आ रहा है, क्योंकि हमने T one upon T two R one upon R two का तीन बटा दो करके वैल्यू निकाला। अच्छा पहला आंसर क्या है, अरे गजब बात करी, ये तो सामने ही दिख रहा है, हाँ हाँ। और सेकंड आपका आएगा आंसर एक अपॉन रूट दस। अरे काहे दिक्कत कर रहे हो, सेम बात रहेगी, सही बात है, हाँ या ना, सही बात है। चलो उम्मीद करते हैं लेक्चर समझ आया, पसंद आया, बढ़िया लगा, बढ़िया उतारा और बढ़िया ही काम कर रहे हो, घर वाला की पूरी बात मान रहे हो। तो आज के लिए इतना ही, सभी को all the very best and thank you very much.